हेलो स्टूडेंट, आज हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट साइंस का लेसन नंबर ट्वेल्व जो हम पढ़ चुके हैं, चैप्टर का नेम था एयर। इस चैप्टर की एयर मीन्स होता है वायु या हवा, उसके मीनिंग्स देखेंगे और उसकी पूरी एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। वर्ड मीनिंग्स है इसमें, पहली है एयर। एयर मीन्स क्या होता है? हवा। सेकंड है अराउंड। अराउंड मीन्स होता है चारों ओर। इसके बाद हम देखेंगे क्या, इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट अस। अस मीन्स होता है हमारे। फिर है लिविंग। लिविंग मीन्स होता है सजीव। सजीव वस्तुएं होती हैं उनको हम लिविंग थिंग्स बोलते हैं। नीड। नीड मीन्स होता है आवश्यकता। ब्रीथ। ब्रीथ मीन्स होता है सांस लेना। इसके बाद ब्रीथ के बाद आएगा सी। सी मीन्स क्या होता है? देखना। फिर होगा फील। फील मीन्स होता है अनुभव करना, किसी चीज़ को फील करना, जैसे हम एयर को फील कर सकते हैं, देख नहीं सकते। फ्रंट। फ्रंट का मतलब होता है सामने। वेट। वेट का मतलब होता है वजन। इम्पटी। इम्पटी का मतलब होता है खाली, खाली स्थान या खाली कोई भी चीज़ खाली होती है तो उसको हम इम्पटी कहते हैं। उसके बाद है अगेन। अगेन का मीन्स होता है पुनः या फिर से, दोबारा। अगेन के बाद आएगा हमारा क्या आएगा? अगेन के बाद आएगा हमारा स्पेस। स्पेस का मतलब होता है स्थान। बिगर। बिगर मीन्स होता है बड़ा। बिकॉज। बिकॉज का मीन्स होता है क्योंकि। विंड। विंड का मीन्स होता है वायु। मूव। मूव का मतलब होता है चलना। हेल्प। हेल्प का मीन्स होता है मतलब मदद करना। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड मीनिंग है हमारी बर्निंग। बर्निंग का मतलब होता है जलना। कैंडल। कैंडल मीन्स होता है मोमबत्ती। टेबल। टेबल मीन्स होता है मेज। लाइट। लाइट मीन्स होता है उजाला। कवर। कवर का मीन्स होता है किसी चीज़ को ढकना या उसको कवर करना। ग्लास। ग्लास का मतलब होता है ग्लास ही। नेसेसरी। नेसेसरी का मीन्स होता है आवश्यकता। सपोर्ट। सपोर्ट मीन्स होता है सहारा, सपोर्ट देना, सहारा बनना या सहारा। ओके, फिर इसके बाद हम नेक्स्ट चलेंगे। वर्ड मीनिंग्स के बाद हम अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हमारा ए क्वेश्चन नंबर है टिक द करेक्ट ऑप्शन। जो करेक्ट ऑप्शन होगा उस पर हमें टिक करना है। पहला है हमारा question, a blank is filled with air. क्या एयर से फिल्ड होता है? बैट, गिटार, फुटबॉल या स्टम्प। तो फुटबॉल के अंदर ही हम क्या करते हैं? एयर को फिल करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है air fills up the blank inside the balloon. जो एयर फिल करते हैं बलून के अंदर तो वह क्या करती है? स्पेस, वाटर, फूड या मनी। तो वह क्या करती है? स्पेस को, बलून के इनसाइड स्पेस को, air fills up the space को फिल्स करती है इनसाइड द बलून. थर्ड है when air moves it is called. जब एयर मूव करती है तो उसको क्या बोलते हैं हम? मूविंग एयर को बोलते हैं विंड। फिर फोर्थ क्वेश्चन है moving air blank cloth. Moving air क्या करती है? ड्राइज क्लॉथ। वह मूविंग एयर जो कपड़े उनको सुखा देती है क्योंकि वो फास्ट फास्टली चलती है।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट बी क्वेश्चन है filling the blanks with correct word से हमें इधर कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इनसे हमें अपने ब्लैंक्स को फिल करना है। पहला है all living things need air to, जो लिविंग थिंग्स होते हैं उसके उनके लिए एयर की आवश्यकता क्यों होती है? ब्रीथ करने के लिए। सेकंड क्वेश्चन है moving air is called, moving air को क्या बोलते हैं? तो मूविंग एयर को हम विंड बोलते हैं। थर्ड है a candle can not blank in the absence of air. एक कैंडल होती है वह क्या नहीं, वह क्या नहीं कर सकती है एयर की एब्सेंस में, तो वह बर्न जल नहीं सकती है कैंडल एब्सेंस ऑफ एयर में। फोर्थ क्वेश्चन है a blowing up balloons is blank than a flat one. तो जो ब्लोइंग अप बलून्स होता है वो हैवियर होता है एक फ्लैट वन से, मतलब जो भरा हवा से भरा हुआ है, एयर से भरा हुआ जो बलून होता है वह एक फ्लैट बलून्स की उसमें उसकी तुलना में हैवियर होता है या भारी होता है उससे। थर्ड क्वेश्चन है हमारा सी वाला, tick the tick true against the correct statement and cross against the wrong statement में क्रॉस करना है। फर्स्ट है we can see moving air, क्या हम मूविंग एयर को देख सकते हैं? फॉल्स, नहीं देख सकते। Air has no weight, air का कोई वेट नहीं होता है, बिल्कुल फॉल्स। हमने अब चैप्टर में पढ़ा है कि एयर के पास वेट होता है। Fish can live without air, जो फिश होती हैं वह एयर के बिना रह सकती हैं, फॉल्स, नहीं। जितने भी लिविंग थिंग्स है सबको एयर की नीड है, सबको आवश्यकता है। फोर्थ है a lighted candle continuous to burn in air, एक लाइटेड कैंडल होती है उसको कंटिन्यूस बर्न करने के लिए एयर की हेल्प की आवश्यकता होती है, ट्रू है, हाँ ट्रू है। All air does not occupy space, जो एयर होती है वह स्पेस को ऑक्यूपाई नहीं करती है, बिल्कुल रॉन्ग। जो एयर होती है वह ऑक्यूपाई करती है स्पेस को, तो ये भी रॉन्ग होगा। इसके बाद हम डी पार्ट पे चलेंगे जिसमें क्या है, answer the following question. First question है हमारा name any three uses of air, हमें कोई भी तीन यूज बताने हैं एयर की। तो थ्री यूजेस एयर की क्या होंगे? फर्स्ट का आंसर है it helps us to dry cloth, यह हमें हेल्प करता है किसमें? अ, अ, कपड़ों को सुखाने में। सेकंड है it makes the fire burn, यह फायर को जलाने में, आग को जलाने में हमारी हेल्प करता है। थर्ड है it used for flying kites, यह पतंगों को उड़ाने में भी हमारी सहायता करता है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा व्हाट इज विंड, विंड क्या होती है या विंड किसे कहते हैं हम? सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा moving air are called wind, जो मूविंग एयर है उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम विंड कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है हमारा what gives shape to a blowing up balloon, जो ब्लोइंग अप बलून्स होता है उसको शेप कौन देता है, ये क्या देता है? तो हमारा थर्ड वाले का आंसर होगा एयर, जो एयर होती है वह एक ब्लोइंग अप बलून्स को शेप देती है।
इसके बाद हमारा फोर्थ क्वेश्चन होगा, what will, what will happen if you cover a burning candle with a glass. क्या होगा जब आप एक बर्निंग कैंडल को एक ग्लास से ढक देंगे या उसको कवर कर देंगे? तो जब हम एक बर्निंग कैंडल को ग्लास से ढक देंगे तो क्या होगा? कैंडल इज पुट आउट, जो कैंडल होगी वह बुझ जाएगी। लास्ट और फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, name three things that are filled with air. कोई भी हमें ऐसी थ्री थिंग्स वस्तुओं के नाम बताने हैं जिनको हम एयर से फिल कर सकते हैं। तो इसका आंसर होगा हमारा बलून, बलून में एयर फिल कर सकते हैं, फुटबॉल, फुटबॉल में एयर फिल कर सकते हैं और टायर, टायर में भी हम एयर फिल कर सकते हैं। इस सारी एक्सरसाइज को आप लोगों को अपनी फेयर नोटबुक पे करना है और अच्छे से चैप्टर को भी रिवाइज करना है। Thank you.